inquiry training model क्या है और इसके अंदर हम हमारे जो एलिमेंट हैं उनमें फोकस, स्ट्रक्चर, सिंटैक्स वगैरह, सोशल सिस्टम या स्पोर्ट्स सिस्टम, इन सब चीज़ों के बारे में अब हम स्टडी करते हैं। Now we start with the characteristics of inquiry training model, यानी कि inquiry training model है, इसकी क्या-क्या कैरेक्टरिस्टिक्स होंगी। सबसे पहला आता है teacher and student have equal importance. ये मॉडल कहता है कि टीचर भी और स्टूडेंट भी दोनों के दोनों एक इम्पोर्टेंट रोल प्ले करेंगे। जो हमारा mastery learning model था ये कह रहा था कि टीचर का ही सबसे मेन रोल रहेगा, जबकि अब inquiry learning model बोल रहा है, ट्रेनिंग मॉडल बोल रहा है कि टीचर और स्टूडेंट दोनों का ही अहम रोल रहेगा इसके अंदर। स्टूडेंट कंटिन्यू आस्किंग क्वेश्चंस, बच्चा जो है लगातार क्वेश्चन पूछता रहेगा, जहाँ पर उसको डाउट होगा वो वहीं पर क्वेश्चन पूछेगा उस मटेरियल से रिलेटेड, यानी कि जो कंटेंट पढ़ाया जा रहा है क्लास में उससे रिलेटेड वो क्वेश्चन पूछेगा, जो उसको समझ नहीं आ रहा उससे रिलेटेड वो क्वेश्चन ज़रूर पूछेगा। इंक्वायरी can not be programmed, जैसा कि हमें पता है जब हम खोजबीन कर रहे हैं उसको हम कोई प्रोग्राम्ड बनाकर चलेंगे कि आपको एकदम आप स्कूल में पढ़ा रहे हैं, टीचर हैं और एकदम से क्वेश्चन बच्चा कुछ भी पूछ सकता है ना आपसे, यानी कि ये कोई प्रोग्राम्ड नहीं होती, पहले से ही नहीं तय होती कि आपसे बच्चा ये क्वेश्चन पूछेगा तो आपको ये आंसर देना है, यानी कि can not be programmed. In beginning there is control of the teacher, but gradually the student understand the rules of inquiry and become independent. Starting में जो है टीचर क्या है कंट्रोल करेगा क्लास के ऊपर, उसके बाद क्या है जैसे जैसे बच्चा सीखता जाएगा वैसे वैसे जो है उसको रूल पता चलते चले जाएंगे और फिर वो उसके अंदर क्या है इंडिपेंडेंस हासिल कर लेगा, यानी कि अब वो खुद से ही कर पाएगा सारी चीज़ें। नेक्स्ट आता है in this model yes and no type of answers are given. इसके, इस मॉडल के अंदर हम येस नो करके ट्रू फॉल्स वगैरह इन सबसे रिलेटेड क्वेश्चंस पूछ सकते हैं। This model focus on independent type of inquiry. इसके अंदर मेन फोकस यही रहेगा कि इंडिपेंडेंट ही इंक्वायरी की जाएगी, यानी कि इंडिपेंडेंटली ही आप जो है आपको, अ, देखा जाएगा, आपकी परफॉर्मेंस को मेज़र किया जाएगा, मतलब इंडिपेंडेंस ही रहेंगे आप, एक दूसरे के ऊपर डिपेंड नहीं रहेंगे। ये सब जो है इस मॉडल की कैरेक्टरिस्टिक्स है। Now next topic is elements of model, यानी कि क्या-क्या मॉडल के एलिमेंट्स हैं हमारे inquiry training model के एलिमेंट्स कौन-कौन से हैं। एलिमेंट जो मैंने आपको स्टार्टिंग में ही बताया था कि पांच ही एलिमेंट हैं हमारे, चार जो, जो है मॉडल हम स्टडी करेंगे और इन चारों के अंदर हमारे एलिमेंट्स के नेम सेम हैं, सबसे बड़ी बात। फिर इनके अंदर छोटा-छोटा ही डिफरेंस है, चारों मॉडल के अंदर ज़्यादा डिफरेंस नहीं दिखाया गया है। अब फोकस के अंदर क्या होगा, one of the objective of this model is that the student should be self reliant to learn and inquiry about various things, and the main objective is to give raise to cognitive skills of the teachers. Means इस model के अंदर जो है सेल्फ रिलायंट यानी कि खुद पर ही निर्भर रहेंगे कि उनको किस तरीके से सीखना है। साथ के साथ वो इंक्वायरी भी करेंगे चीज़ों की, वो उनके ही ऑब्जेक्टिव सेट करेंगे और उसी के अकॉर्डिंग जो भी उनको चीज़ें सर्च करनी है वो करेंगे। साथ के साथ हमें कॉग्निटिव स्किल्स को भी डेवलप करना है, यानी कि संज्ञानात्मक जो भी हमारे स्किल्स होंगे उनको भी हमें डेवलप करना है। The student are themselves inspired to find solution to difficult problem which can be done by them in a systematic manner. Student जो बच्चा होगा ना, इस जो model के अंदर वो खुद से ही इंस्पायर होगा कि मेरे सामने ये प्रॉब्लम आई है, वो कुछ ना कुछ इंस्पिरेशन लेगा अपने ही योग्यता से, वो क्या है उस प्रॉब्लम को सॉल्व करना चाहेगा और एक सिस्टमेटिक वे से करेगा। ऐसा नहीं है कि वो सीधा प्रॉब्लम सॉल्व करेगा, एक कुछ सिस्टम बनाएगा जिसके थ्रू क्या है वो प्रॉब्लम धीरे धीरे सॉल्व कर पाएगा। अब जैसे कि कोई प्रॉब्लम होती है, घर में होती है काम करने में या किसी भी चीज़ में हमें प्रॉब्लम हो रही है, जॉब में हो रही है, तो हम एक सिस्टम फॉलो करेंगे तभी जाकर उस प्रॉब्लम को हम सॉल्व कर पाएंगे। ये हमारा जो है फोकस है इसका मेन। अब हमारा नेक्स्ट टॉपिक आता है सिंटेक्स। सिंटेक्स के अंदर क्या-क्या चीज़ें हैं? There are five phases of the syntax और स्ट्रक्चर। इसके अंदर अब पांच फेजेस के बारे में हम बात करेंगे। Phase one, student confrontation with the puzzling situation, यानी कि एक पजल सी होगी उनके सामने, उसका आमना सामना उनको करना पड़ेगा। इन this phase, इस फेज के अंदर टीचर जो होगा एक प्रॉब्लमेटिक सिचुएशन देगा स्टूडेंट को and provide information regarding the method of inquiry. फिर जो है टीचर साथ में एक प्रॉब्लम देगा और साथ के साथ एक मेथड बताएगा जिसके थ्रू उसको क्या है इस चीज़ के इसका सॉल्यूशन फाइंड आउट करना है। In the beginning only those questions should be asked which have yes and no for the answer, यानी कि बस येस और नो से रिलेटेड ही बच्चों से आंसर पूछे जाएंगे स्टार्टिंग की फेज में। In this phase the student have freedom to collect information through reading book, reference material, यानी कि वो कहीं से भी जहाँ से उनको मटेरियल इकट्ठा वो कर पाएँ वहाँ से वो इंफॉर्मेशन को कलेक्ट कर सकते हैं इंक्वायरी के लिए जो यूज़फुल हो। नेक्स्ट आता है phase two, data gathering operation of verification. अब इसके अंदर क्या है, हम ऑपरेशन करेंगे वेरिफिकेशन के लिए। In this phase the data is collected for a proper verification for this, यानी कि एक हम प्रॉपरली डाटा को कलेक्ट करेंगे जिसको हम वेरीफाई करेंगे। यानी कि एक हमारे पास प्रॉब्लम है, अब हम उस प्रॉब्लम से रिलेटेड हमने डाटा कलेक्ट किया है, अब हम, हम, हम उस डाटा को वेरीफाई कर रहे हैं कि क्या ये डाटा एक्चुअल में सही है भी या नहीं। The teacher ask the question to the student as have yes and no for the answer, और येस और नो के ही क्वेश्चन इसके अंदर पूछे जाएंगे। Student collect essential information about whatever they see और एक्सपीरियंस, उनको जो भी दिखा या फिर उन्होंने जो एक्सपीरियंस किया, जो उनका अनुभव है, उसके अकॉर्डिंग ही वो क्या है कलेक्ट करेंगे डाटा को।
During verification the teacher ask question relating to object, properties, condition and events like what are the properties of solid object. अब जैसे कि वेरिफिकेशन जब करेंगे तो टीचर जो है, जो उन्होंने डाटा कलेक्ट किया है या जो हमारी प्रॉब्लम थी उसके लिए हम हमारी उनकी क्या प्रॉपर्टीज़ हैं, बच्चों से ये पूछेंगे कि, कि क्या क्या इनकी विशेषताएँ थी या क्या क्या कंडीशंस वगैरह थी, कैसे कैसे इवेंट्स के थ्रू आपने इसको सर्च किया, इन सब के बारे में टीचर जो है इंफॉर्मेशन कलेक्ट करेंगे। और जैसे कि एक एग्जांपल मैंने लिया है, what are the properties of solid objects, यानी कि टीचर ने एक सॉलिड ऑब्जेक्ट के बारे में बच्चों से पूछा। जैसे कि कोई भी चीज़ हम सॉलिड ले सकते हैं, मान लेते हैं हमने वुड, लकड़ी को सॉलिड लिया है, अब वो ऐसी क्यों है, क्या-क्या उसके अंदर चीज़ें हैं, या हम ट्री को लेते हैं कैसे वो बनते हैं, क्या-क्या उनकी प्रॉपर्टीज़ हैं, क्या-क्या उनकी विशेषताएं वगैरह, या फिर क्या-क्या इवेंट्स वगैरह, इन सब के बारे में अब हम स्टूडेंट से पूछेंगे। नेक्स्ट हमारी फेज़ आती है फेज़ थ्री। फेज़ थ्री के अंदर क्या हुआ, data gathering operation of experimentation. First phase, second phase के अंदर हमने वेरीफाई किया, थर्ड फेज के अंदर अब हम एक्सपेरिमेंट करेंगे। इसके अंदर हम दो चीज़ों को इंक्लूड करेंगे, एक्सप्लोरेशन एंड डायरेक्ट टेस्टिंग, यानी कि एक्सप्लोर करना, एकदम से ऑब्जर्व करना। Things are observed under changing condition, यानी कि एक जैसे कि हमने सॉलिड को पानी के अंदर फेंक दिया तो वो तैरने लगी, हमने इस चीज़ को ऑब्जर्व किया, यानी कि हम ऑब्जर्व कर रहे हैं उसकी कुछ कुछ प्रॉपर्टीज़ को चेंज कर रहे हैं, जैसे कि उसको ऑयल के अंदर डुबाकर हम फिर उसके ऊपर पानी के अंदर डाल रहे हैं, मतलब कुछ ना कुछ उसके अंदर हम चेंज कर रहे हैं और फिर उसको ऑब्जर्व कर रहे हैं जैसे जैसे उसकी हम कंडीशन बदल रहे हैं। नेक्स्ट आता है डायरेक्ट टेस्टिंग, यानी कि हम डायरेक्टली उसके ऊपर टेस्ट अप्लाई करेंगे। सर्टेन हाइपोथेसिस और प्रिंसिपल्स आर टेस्टेड, यानी कि हम विश्वास कर रहे थे कि जो लकड़ी है वो पानी पे तैरती है, ये हमारी हाइपोथेसिस थी, हमारी सोच थी, हमने एक जो है कल्पना की थी कि ये ऐसी है इसलिए ये ऐसी क्यों है, अब हम इस चीज़ को चेक करेंगे और एक्चुअल में क्या लकड़ी पानी पर तैरती है या नहीं तैरती, इस चीज़ के बारे में हम चेक करेंगे। यानी कि एक्सप्लोरेशन और डायरेक्ट टेस्टिंग के थ्रू हम फेज़ थ्री के अंदर ऑपरेशन ऑफ एक्सपेरिमेंटेशन करेंगे। Teacher can help the child in building hypothesis. Teacher जो है मदद कर सकता है बच्चों की इसके अंदर हाइपोथेसिस के को बिल्ड करने में। नेक्स्ट आता है हमारा फेज़ फोर, यानी कि ऑर्गेनाइजेशन ऑफ इंफॉर्मेशन। अब हमने वेरीफाई भी कर लिया था, अब हमने उसके ऊपर एक्सपेरिमेंट भी कर कर देख लिया, और अब हम क्या है इंफॉर्मेशन जो हमने गैदर की है उसको ऑर्गेनाइज करेंगे। In this phase the collected information is organised and the teacher ask the student to arrive at the conclusion and also organise the conclusion of certain events, but there are possibilities that the student may commit some errors while explanation.
मीन्स यानी कि जो इस फेज़ के अंदर हमने जो इंफॉर्मेशन कलेक्ट की थी उसको हम एक सिस्टमेटिक वे से ऑर्गेनाइज करेंगे, अरेंज करेंगे। फिर जो है टीचर बच्चे से क्वेश्चन पूछेगा और एक कंक्लूजन निकालने को बोलेगा उनको, यानी कि उसने जो भी बच्चे ने सॉलिड से रिलेटेड जो भी उसने इंफॉर्मेशन ठोस, जो हम सॉलिड को ठोस बोलते हैं हिंदी में, उससे रिलेटेड जो भी हमने इंफॉर्मेशन कलेक्ट की थी उसके बारे में एक कंक्लूजन ड्रॉ करने के लिए बोलेंगे। लेकिन बहुत ज़्यादा चांस होते हैं कि बच्चा जो है एक रॉन्ग कंक्लूजन भी ड्रॉ कर सकता है एंड वो जो है एक्सप्लेनेशन भी गलत दे सकता है। नेक्स्ट आता है हमारा phase five, analysing the inquiry process. अब जो है हम इंक्वायरी प्रोसेस को चेक करेंगे और देखेंगे कि कहाँ पर कुछ कमी थी या फिर एक्चुअल में सारी की सारी चीज़ें सही थी। This phase the student are asked to analyse the method they adopt for the inquiry. अब जो है स्टूडेंट टीचर जो है बच्चों को ये बोलेगा कि जो मेथड आपने चूज़ किया था, आपने जिसके थ्रू भाई अब हमने सॉलिड के बारे में सर्च करने के लिए बोला था, ठोस पदार्थ के बारे में, सॉलिड मटेरियल, यानी कि उससे रिलेटेड आपने उसके बारे में किस तरीके से इंफॉर्मेशन को हासिल किया और क्या वो मेथड आपने सही चूज़ किया या फिर आप कोई और मेथड भी यूज़ कर सकते थे, कोई इजी मेथड भी यूज़ कर सकते थे उसको जो हम सर्च कर रहे थे, इंक्वायरी कर रहे थे उसके बारे में। या फिर जैसे कि हम मैथ्स के क्वेश्चन होते हैं, मैथ्स के जो क्वेश्चन होते हैं वो दो या तीन तरीके से इजीली सॉल्व हो पाते हैं नॉर्मली देखा जाए तो। तो बच्चे को अगर हम अलग-अलग क्वेश्चन, एक ही क्वेश्चन को अलग-अलग मेथड से सॉल्व करने के लिए बोलेंगे, आपने देखा होगा कि एक मेथड बहुत ईजी हो जाता है नॉर्मली, तो क्या बच्चा उस मेथड से इजीली कर सकता था, उसने कौन सा मेथड अप्लाई किया और जिसके थ्रू वो कंक्लूजन पर पहुंचा है और किस तरीके से वो फिर उस मेथड को एक्सप्लेन कर पा रहा है, ये सब चीज़ों के बारे में अब स्टूडेंट को क्या है एनालाइज करने के लिए बोला जाएगा। ये हमारी जो है सिंटैक्स की पांचों फेजेस कंप्लीट होती हैं। अब हमारा जो नेक्स्ट टॉपिक आता है वो है सोशल सिस्टम। सोशल सिस्टम के अंदर क्या होगा? In the beginning the teacher exert full control, but gradually the student get more and more free and the teacher control become less. Starting में जो है टीचर ज़्यादा अपना मतलब कि कंट्रोल रखेगा स्टूडेंट के ऊपर, ज-, लेकिन जैसे जैसे बच्चे जो हैं सीखते हुए चले जाएंगे, टीचर जो है उनको फ्री करता हुआ चला जाएगा। अब जैसे कि हम कॉलेज में जाते हैं, लेकिन जब हम स्कूल में होते हैं हमारे ऊपर पूरा कंट्रोल टीचर रखता है, जैसे कि एट्थ के स्टूडेंट हैं, नाइन्थ के हैं, टेंथ के हैं, इलेवेंथ के, लेकिन जैसे ही हम ट्वेल्थ में जाते हैं टीचर भी थोड़ा क्या है लीनिएंट होने लग जाते हैं उस टाइम पे। आपने नोटिस किया होगा ये सिचुएशन, यानी कि टीचर भी थोड़ा-थोड़ा क्या है लीनिएंट से हो जाते हैं। In this model a healthy interaction between teacher and student is build and the student ability to solve different problem, scientific attitude is developed. इस मॉडल के थ्रू क्या है, एक हेल्दी इंटरेक्शन होता है, एक फ्रेंडली इंटरेक्शन होता है बच्चे और टीचर के बीच में।
और ये जो है उसको हेल्प करेगा, उसके अंदर जो एबिलिटीज़ हैं, जो उसकी योग्यता हैं, योग्यता हैं, गुण हैं, उनकी मदद से वो अलग अलग प्रॉब्लम को सॉल्व कर पाए और एक साइंटिफिकली एप्टीट्यूड एटीट्यूड जो है वो डेवलप कर पाए अपने अंदर। It is the it is successful only if there is a mutual cooperation is present between the student and teacher. और ये मेथड जो है हमारा तभी सक्सेसफुल हो पाएगा जब जो है एक दूसरे से टीचर और स्टूडेंट कोऑपरेट कर रहे हो। अब जैसे कि टीचर जो है आपको छूट दे देता है, लेकिन आप जो है उस छूट का अलग ही फ़ायदा उठाते हैं। यानी कि जैसे कि आपको एक मॉनिटर बना दिया गया है या फिर आपको एक कोई रिस्पॉन्सिबिलिटी टीचर के द्वारा दी गई है, यानी कि आपको कुछ ना कुछ काम दिया है टीचर ने और आप क्या है उसी काम के बदले आप जो है क्लास को तंग करने लग जाते हैं। जैसे कि मॉनिटर बना दिया तो आप जो है बच्चों को डांटने लग जाते हैं आप, यानी अब जो आपको रिस्पॉन्सिबिलिटी मिली है आप उसका ही गलत फ़ायदा उठा रहे हैं। तो इस चीज़ में जो है ये तभी हमारा मॉडल सक्सेसफुल हो पाएगा जब बच्चा और टीचर एक दूसरे के साथ कोऑपरेट करे, जो बच्चे को काम दिया गया है या फिर जो टीचर ने बोला है वही बच्चा कर पाए और इजीली वो एक दूसरे को अंडरस्टैंड करते हों कि हाँ इस तरीके से हमें काम करना है, अगर टीचर ने हमें ये बोला है, फ्री किया है, तो हम उसको किस तरीके से यूटिलाइज़ करेंगे उस चीज़ को, ये सब चीज़ें हम इसके अंदर देखेंगे। नेक्स्ट आता है हमारा सपोर्ट सिस्टम। इस मॉडल के अंदर स्टूडेंट जो है एक्सपीरियंस करता है बहुत सारी अलग अलग problems by providing various examples. अलग अलग एग्जाम्पल दिए जाते हैं बच्चे को और वो क्या है अलग अलग प्रॉब्लम्स के बारे में पता लगाता है। It is used to solve different different problem related to text books. ये मॉडल जो है हमारा हेल्प करेगा बच्चे को अलग अलग प्रॉब्लम्स को जो कि टेक्स्ट बुक में गिवन होती हैं उनको सॉल्व करने में, यानी कि बच्चा जो है इजीली उन प्रॉब्लम्स को सॉल्व कर पाएगा, क्योंकि टीचर जो होता है वो पहले से ही बहुत ज़्यादा एग्जाम्पल उनको देता है जिसके थ्रू उनको एक हेल्प मिलती है और वो इजीली प्रॉब्लम सॉल्व कर सकते हैं, जो कि हमारी टेक्स्ट बुक में जैसे कि लास्ट पेजेस पे दिए होते हैं क्वेश्चन आंसर ट्रू फॉल्स वगैरह, वो इजीली उनको सॉल्व कर पाता है। अब नेक्स्ट आता है हमारा एप्लीकेशन। कहाँ कहाँ पर ये मॉडल जो है एप्लीकेबल है और क्या क्या किस तरीके से ये हमारे लिए हेल्पफुल है। In this model student learn to analyse various type of collected information. इस मॉडल के अंदर जो है स्टूडेंट अलग अलग चीज़ों के बारे में एनालाइज कर पाता है, वो देख पाता है कि क्या क्या डिफरेंस है, किस तरीके से हमें क्या है काम करना चाहिए। This model is useful for scientific subject like physics, chemistry के लिए जो मॉडल है बहुत बेस्ट माना गया है। This model is also used when some murder mysteries to be solve. इस मेथड को हम तब यूज़ कर सकते हैं कहीं पर किसी की डेथ हुई है और उसकी जो हमें सॉल्यूशन चाहिए होगा, उस केस को हमें सॉल्व करना है, उसके अंदर भी इस मॉडल को ईजिली जो है यूज़ किया जा सकता है।
उस मेथड के अंदर हम थोड़ा बहुत चेंज करें और फिर।
हमारा जो है inquiry training model कंप्लीट होता है। होप सो आपको तीनों मॉडल्स अच्छे से समझ आए होंगे। अब।